भोजपूर में अपराधिक घटनाये थमने का नाम नहीं ले रहा है मानों जैसे अपराधियों के लिए भोजपूर सेव जोन बन गया हो लूट, हत्या, छिंतई, चोरी वबलतकार जैसी घटनाये इन दिनों भोजपूर में आम बात हो गई है ताजा मामला भोजपूर जिले के आरानावदा थानाच्षेतर अंदरगद धोवी घटवा इस्तित पेट्रोल पम के समीप की है जहां धोवी घटवा पेट्रोल पम के बगल में SBI ATM में बितेराध चोरों ने लगभग लाकों रुपई की चोरी की घटना को अंजाम दिया है के आरा वाले मकान जो नावादा थानाच्षेतर अंदरगद धोवी घटवा के पास पेट्रोल पम के पास इस्तित है जहां SBI के ATM से भीती राध चोरों ने ATM मसीन काटकर लाखों की चूरी कर ली शुक्रों की माने तो ATM मसीन में लगभग 20-21 लाख रुपे होने की आसंका ज तार काटा और काले रंग की एक्सप्रे लगा कर उसे ढख दिया ताकि चोरों की सारे वारदाद CCTV फूटेज में ना आए बदाया जा रहा है कि चार के संख्या में चोर काले रंग की गारी पर सवार होकर आये जो चोडी करने के बाद जगदिसपूर की तरब सभी फरार हो गए वहीं नावादा थाना अध्यक्स अभिनाश कुमार ने बताया कि इन्हें बैंक के हेटो किस के मुंबे ब्रांज से फोन से रात लगभग दो बच कर 17 मिनट पर फोन आया था कि कुछ चोरों दुवारा एक्टियम मसीन को काटा जा रहा है सुचना पाय का नावादा थ महुंचे तब तक चोर चोरी की घटना को अंजाम देकर फरार हो चुके थे और एटियम मसीन को जगदिसपूर धाना छेत्र के दुल्हीन गंच के समीब सरक के किनारे फेड दिया था जिसे पुलीस दुवारा बरामत कर लिया गया है हलाकि इस घटना के बाद पुलीस आग अब बैंक्स आई हुए हैं क्या? हाँ बैंक्स है तक क्या सुचना मिली थी थाना दुवारा सुचना दे थी क्या आपको? अब हर खबर पर होगी हमारी नजार पल पल पदलती देश और दुनिया की हर खबर पाईए सीधा आपने मोबाईल पाई